यह वीडियो केवल Educational Purpose के लिए बनाया गया है। इस वीडियो को यूट्यूब की समस्त पॉलिसी को मद्देनज़र रखकर बनाया गया है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका बजाज क्रेडिट कार्ड ब्लॉक हो जाता है तो उसे unblock kaise kare. जी हाँ दोस्तों, आप कार्ड को घर बैठे ऑनलाइन ही unblock कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैं आपको दो मेथड बताने वाला हूँ, एक वेबसाइट से है, दूसरा एप्लीकेशन से है। हालांकि दोनों मेथड वर्किंग है, लेकिन कुछ लोगों को वेबसाइट से कार्ड unblock करने में दिक्कत आ सकती है, तो वह एप्लीकेशन से कार्ड को unblock कर सकता है। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और कोई भी स्टेप मिस मत करना। तो चलिए बिना देर किए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यह चैनल का एनालिटिक्स है जो कि बता रहा है कि सिर्फ दो परसेंट लोग ही इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बाकी अट्ठानवे परसेंट लोग वीडियो तो रेगुलर देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब करने में उनको पता नहीं क्या दिक्कत हो जाती है। तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है गूगल के अंदर, और गूगल के अंदर आने के बाद सिंपल सा आपको मैं एक वेबसाइट बता रहा हूँ, उस वेबसाइट को आपको यहाँ पर सर्च करना है loan markets dot in, L O A N M A R K E T S dot in, dot com नहीं लगाना है, डॉट इन लगाकर इस वेबसाइट को सर्च करना। सर्च करोगे तो आपके सामने इस प्रकार की वेबसाइट आ जाएगी। जो सबसे ऊपर वाली वेबसाइट है, इस वेबसाइट को आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, लोन मार्केट्स डॉट इन। जैसे ही इस वेबसाइट को क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर इसकी वेबसाइट की स्पीड जो है काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पर इस वेबसाइट की खास बात ये है कि यहाँ पर आप जो भी किसी भी प्रकार का अगर लोन लेना चाहते हैं, चाहे home loan, personal loan, educational loan, business loan, या अगर अपना इंश्योरेंस वगैरह करवाना चाहता है तो इस वेबसाइट से आप आसानी से कर सकते हैं। मेरे चैनल पर इसकी जो है पूरे वीडियो बनाए हुए पड़े, आप आसानी से उनको देखकर अपना जो यहाँ पर सब कुछ कर सकते हैं। हालांकि आपको जो यहाँ पर कार्ड को unblock करना है तो आपको unblock वाले पर क्लिक करना है और जो सबसे पहली पोस्ट आपको यहाँ पर दिख जाएगी। अगर नहीं दिखती है तो सिंपल से आपको unblock सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद इस प्रकार की जो पोस्ट आपके सामने आ जाएगी उसको सिंपल सा ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें सबसे आपको नीचे जाना है। हालांकि इस पोस्ट में बताया गया है कि आपको कार्ड जो है किस कारण से ब्लॉक हुआ है, वो मैंने आपको पहले शुरुआत में बता दिया है। अगर आप, आप मोबाइल से कॉल करके कार्ड को unblock करना चाहते हैं तो भी इसके अंदर आपको डिटेल मिल जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो इसकी Official website है, यहाँ पर मैं इसको ब्लर कर रहा हूँ, तो सिंपल से आपको जो है इस Official website पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने Official website ओपन हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी Official website आपके सामने आ गई है। तो इसको सिंपल से हम थोड़ा सा लोडिंग होने देते हैं। तो यहाँ पर सिंपल से आप देख सकते हैं ये बजाज जो फिनसर्व मार्केट की जो Official website है वो आ गई। हालांकि बजाज की बहुत सारी वेबसाइट है, तो Official website पर आपको विजिट करना है। जैसे आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ माई अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे कस्टमर पोर्टल, ईएमआई स्टोर, बहुत सारे ऐसे ऑप्शन आ जाएंगे। तो सिंपल से आपको जो है कस्टमर पोर्टल एक नंबर का जो ऑप्शन आ रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। दूसरा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, जो इसमें यहाँ पर सबसे पहले आपको जो अपनी डिटेल भरनी है, अपना लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आप सिंपल सा अपना मोबाइल नंबर या ईमेल वगैरह यूज कर सकते हो। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको सिंपल सा यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर या ईमेल लगाना है, या आपको जो कस्टमर का आईडी होती है वो यहाँ पर आप लगा लगा कर जो है इनसे इसके अंदर जो एंटर कर सकते हैं। जैसे ही आप एंटर करोगे तो यहाँ पर सिंपल सा आप यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट अपडेट्स, इस प्रकार का ऑप्शन आपके आ जाएगा। इस ऑप्शन के अंदर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, कार्ड ब्लॉक, कार्ड unblock और कार्ड री इश्यू का। तो आप कार्ड unblock करना चाहते हैं तो उस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका जो कार्ड वो सिंपल सा unblock हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा दिक्कत होने वाली नहीं है। अगर इसमें आपको दिक्कत होती है तो मैं यहाँ पर आपको दूसरा मेथड बताने वाला हूँ, वो मेथड है एप्लीकेशन का। तो सिंपल से आपको प्ले स्टोर में जाना है और मोबी, मोबी विक्की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, जो कि बजाज एम ई एम आई की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखी है ऑलरेडी से। तो सिंपल से आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। सबसे पहले आपको इसके अंदर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ऊपर अगर आपका कार्ड बना हुआ है तो कार्ड का सबसे ऊपर आप देख सकते हैं ई एम आई लिखा हुआ है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पर कार्ड बना हुआ है, तो सिंपल सा आपको, आपका भी अगर कार्ड बना हुआ है तो आपका कार्ड यहाँ पर शो हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको ऊपर जो यहाँ पर देख रहे हैं जो पांच ऑप्शन दे रखे हैं उसके अंदर सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्विस सेक्शन इसके अंदर आपको जाना है। जैसे ही आप इसके अंदर जाओगे तो आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएंगे। हालांकि आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, चार ऑप्शन दिखाई देंगे। जैसे सबसे पहले अपना कार्ड का पिन चेंज करना चाहते हैं, ब्लॉक unblock और ट्रांजैक्शन देखना चाहते हैं या पे नाउ करना चाहते हैं। तो सिंपल सा आप अपने कार्ड को unblock करना चाहते हैं तो सिंपल सा आपको जो है दूसरे नंबर ऑप्शन पर क्लिक करना है, कार्ड unblock. जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं नीचे ले लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लॉक, unblock और री इश्यू। अब आपके कार्ड को जो भी करना है, unblock करना है तो सिंपल सा आपको unblock पर क्लिक कर देना है, तो आपका जो है कार्ड वो unblock हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा दोनों मेथड, मैंने आपको दोनों मेथड बता दिया है। अगर आपका वेबसाइट से नहीं होता तो सिंपल से आपको जो यहाँ एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। एप्लीकेशन का नाम मोबी विकी है, जो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी आसानी से, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई भी और comment है तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं, मैं आपका तुरंत ही रिप्लाई कर दूंगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।